बौद्ध धर्म की 6 रहस्यमयी गुफाएं। दुनिया भर की गुफाएं हिंदू, जैन और बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई है। इनमें से कई तो प्राकृतिक गुफाएं हैं तो कुछ को ध्यान और तप के लिए बनाया गया है। गुफाओं की रहस्यमयी दुनिया है। दिव्य दर्शन के इस भाग में चलते हैं बौद्ध धर्म की रहस्यमयी गुफाओं के दर्शन करने। गुफा नंबर 1, बामियान की बौद्ध गुफाएं, अफगानिस्तान। बामियान। अफगानिस्तान में बामियान नामक स्थान पर हिंदू और बौद्ध धर्म से जुड़ी सैकड़ों गुफाएं हैं, जिनमें से कुछ में भगवान बुद्ध की विशालतम प्रतिमाएं हैं। माना जाता है कि पहाड़ों में इन गुफाओं का निर्माण ईसा पूर्व 3री शताब्दी को हुआ था। यहाँ पर साल 2001 में विशालकाय बुद्ध प्रतिमाओं को तालिबानियों ने तोड़ डाला था। इन गुफाओं का इस्तेमाल बौद्ध भिक्षु सदियों तक ध्यान और एकांत में रहने के लिए करते रहे हैं। इनमें से कुछ गुफाओं में अब तकरीबन 700 अफगान परिवार रहते हैं, जिनके पास न तो जमीन है और न घर बनाने की हैसियत। गुफा नंबर 2, अजंता एलोरा की गुफाएं, महाराष्ट्र, जिला औरंगाबाद। अजंता एलोरा की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद शहर के समीप स्थित है। ये गुफाएं बड़ी बड़ी चट्टानों को काटकर बनाई गई हैं। 29 गुफाएं अजंता में तथा 34 गुफाएं एलोरा में हैं। अजंता की गुफाओं में 200 ईसा पूर्व से 650 ईसा पश्चात तक के बौद्ध धर्म का चित्रण किया गया है। एलोरा की गुफाओं में हिंदू, जैन और बौद्ध धर्मों के प्रति दर्शाई गई अवस्था के त्रिवेणी संगम का स्थायी प्रभाव देखने को मिलता है। माना जाता है कि एलोरा की गुफाओं के अंदर नीचे एक सीक्रेट शहर है। आर्कोलॉजिकल और जियोलॉजिस्ट की रिसर्च से यह पता चला है कि ये कोई सामान्य गुफाएं नहीं है। इन गुफाओं को कोई आम इंसान या आज की आधुनिक तकनीक नहीं बना सकती। यहाँ एक ऐसी सुरंग है जो इसे अंडरग्राउंड शहर में ले जाती है। गुफा नंबर 3, बाघ की गुफाएं, मध्य प्रदेश, जिला धार। मध्य प्रदेश के प्राचीन स्थल धार जिले में स्थित बाघ की गुफाएं इंदौर शहर से 60 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। बाघिन नामक छोटी सी नदी के बाएं तट पर और विंध्य पर्वत के दक्षिण ढलान पर स्थित इन गुफाओं का इतिहास भी रहस्यों से भरा है। माना जाता है कि इन गुफाओं का निर्माण भगवान बुद्ध की प्रतिदिन होने वाली दिव्य वार्ता को प्रतिपादित करने हेतु निर्मित और चित्रित किया गया था। इनमें कुल 9 गुफाएं हैं।
गुफा नंबर 4, थाईलैंड की गुफाएं। थाईलैंड के फुकेट में स्थित एक गुफा में भगवान बुद्ध की सिर उठाकर लेटी मुद्रा में सुनहरी प्रतिमा है। गुफा करीब 20 मीटर लंबी और 15 मीटर चौड़ी है। गुफा के विभिन्न हिस्सों में बुद्ध की छोटी बड़ी अन्य प्रतिमाएं भी स्थित है। थाईलैंड में टाइगर केव मंदिर भी है। यहाँ की गुफाओं के भीतर चट्टानों पर बाघ के पंजों सरी के निशान हैं, इसीलिए इन्हें टाइगर केव टेम्पल कहा जाता है। गुफा नंबर 5, मुस्तांग की बौद्ध गुफाएं, नेपाल जिला मुस्तांग। नेपाल के धवलगिरी प्रांत के मुस्तांग जिले में स्थित ये गुफाएं सचमुच ही रहस्यमयी हैं। आश्चर्य होता है कि इन गुफाओं में बौद्ध भिक्षु पहुंचते कैसे होंगे। यह जिला पहले प्राचीन तिब्बत का हिस्सा था। काठमांडू के उत्तर पश्चिम में स्थित मुस्तांग की इन गुफाओं से महात्मा बुद्ध के 12वीं शताब्दी के भित्ति चित्र यानी दीवार पर की गई पेंटिंग्स को देखना अद्भुत है। एक नजदीक की गुफा में ही तिब्बती भाषा में लिखी पांडुलिपियां भी मिली हैं, जो बहुत ही प्राचीन बताई जाती हैं। गुफा नंबर 6, चंदा देवी की गुफाएं, छत्तीसगढ़ जिला महासमुंद। चंदा देवी की प्राचीन गुफाएं छत्तीसगढ़ के सिंध ध्रुव क्षेत्र में महासमुंद जिले के सिरपुर कस्बे से करीब 25 किलोमीटर दूर महानदी के किनारे स्थित हैं। यहाँ बौद्ध दार्शनिक नागार्जुन ने ध्यान किया था। नागार्जुन लामाओं के गुरु थे।